नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 3 मार्च 2024 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, शुरू करते हैं आज की सभी ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं आज की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। वीरभद्र गुट के दो विधायकों की सुरक्षा बढ़ाई, प्रतिभा सिंह को मनाने हॉलीलॉज पहुंचे अग्निहोत्री। फोर उन्हें फोर प्लस सिक्योरिटी दी गई है, जिसमें एक हवलदार और चार सिपाही रहेंगे। नंदलाल सातवें वित्त आयोग के अध्यक्ष और मोहनलाल ब्राक्टा मुख्य संसदीय सचिव हैं। सरकार गिराने के पहले प्रयास में असफल रही भाजपा की किसी भी अगली चाल से बचने के लिए सरकार ने यह कदम उठाया है। शिवरात्रि महोत्सव मंडी में पहली बार होगा। लिट फेस्ट एसपीयू में 6 से 7 मार्च को जुटेंगे साहित्य कला के दिग्गज। पहली बार लिटरेचर फेस्टिवल भी आयोजित होगा। मंडी लिटरेचर फेस्टिवल 2024 के नाम से 6 से 7 मार्च को होने जा रहे कार्यक्रम में देश भर से साहित्य कला क्षेत्र के दिग्गज मंडी में जुटेंगे। इसके लिए जिला प्रशासन ने तैयारियां शुरू कर ली हैं। सुक्खू कैबिनेट की बैठक, बागी राजेंद्र राणा ने किया बड़ा दावा, संकट में सरकार। हिमाचल प्रदेश में राज्यसभा चुनाव में सरकार के खिलाफ वोटिंग बागी विधायकों पर महंगी पड़ गई। इस घटनाक्रम के बाद सुक्खू सरकार अलर्ट हो गई है और वहीं सुक्खू सरकार ने विधायक नंदलाल और मोहनलाल ब्राक्टा की सुरक्षा बढ़ा दी है। बैठक में लिए गए कई महत्वपूर्ण फैसले। बैठक में रोजगार से संबंधित बातें हुई। मंत्री रोहित ठाकुर कैबिनेट के फैसलों की जानकारी दे रहे हैं। राजेश धर्माणी और गोमा भी साथ बैठे हैं। पशुपालन विभाग में एक हज़ार पद मल्टीटास्क वर्कर के भर्ती होंगे। जल शक्ति विभाग में चार डिवीजन खुलेंगे। मुख्यमंत्री की रिसोर्स मोबाइलाइजेशन की सोच है। शराब के ठेकों की नए सिरे से ऑक्शन होगी और कई बड़े फैसले जो है कैबिनेट में लिए हैं। रेड अलर्ट के बीच प्रदेश में झमाझम बारिश, चोटियों पर बर्फबारी लगातार जारी, 350 सड़कें बंद। तस्वीरें आप देख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश के ऊंचाई वाले क्षेत्रों में रेड अलर्ट के बीच बर्फबारी लगातार जारी है। शिमला सहित अन्य क्षेत्रों में बर्फबारी बारिश हो रही है। शनिवार सुबह 10 बजे तक बारिश से चार राष्ट्रीय राजमार्ग, 350 सड़कें यातायात के लिए बंद हैं। 1314 बिजली ट्रांसफार्मर और 10 पेयजल योजनाएं ठप हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं। परमार बोले, खुद झगड़े करवा रही सरकार, चुने हुए प्रतिनिधि को काले नाग की संज्ञा देना अनुचित। विधानसभा सुरक्षा को बनाया board of officers, IG Santosh Patial नियुक्त किए चेयरमैन। विदेश भेजने के नाम पर लाखों की ठगी पर दो गिरफ्तार, बल्ह के ग्रामीण की शिकायत पर किए काबू। विदेश भेजने के नाम पर करीब साढ़े चार लाख रुपए की ठगी मामले में बल्ह पुलिस ने आरोपियों पर शिकंजा कसते हुए उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। मैं ना ब्लैकमेलिंग से डरता हूं, ना सरकार खतरे में है, सुक्खू। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि मैं ना तो ब्लैकमेलिंग से डरता हूं और ना ही सरकार खतरे में है। उन्होंने कहा कि सरकार को गिराने के लिए भाजपा की तरफ से रचा गया षड्यंत्र सफल नहीं होगा। एसपी सोलन की बड़ी कार्रवाई, ड्यूटी में कोताही बरतने पर दो पुलिसकर्मी निलंबित।
एसपी गौरव सिंह ने ड्यूटी में कोताही बरतने पर दो पुलिसकर्मियों को निलंबित किया। ये दोनों पुलिसकर्मी एसडीपीओ परवाणु में तैनात थे। सिर पर गिरी हाइड्रा क्रेन से बंधी ट्रॉली, उत्तराखंड के युवक की गई जान। पांवटा साहिब सिरमौर से न्यूज़ है। पांवटा साहिब शिलाई एनएच 707 पर हुए हादसे में उत्तराखंड के 25 वर्षीय युवक की मौत हो गई। हादसा तारूवाला के समीप पेश आया। जॉब सिक्योरिटी गार्ड के 120 पदों के लिए इंटरव्यू, दसवीं पास वालों के लिए भी मौका। हिमाचल प्रदेश में के डिस्ट्रिक्ट चंबा में जो है वो रोजगार अधिकारी अरविंद सिंह चौहान ने जानकारी देते हुए बताया कि एसआईएस इंडिया लिमिटेड बिलासपुर के तहत सिक्योरिटी गार्ड के 120 पदों को भरने के लिए कैंपस इंटरव्यू का आयोजन किया जा रहा है। इच्छुक आवेदक को इंटरव्यू से पहले रोजगार कार्यालय में ऑनलाइन पंजीकरण करवाना अनिवार्य होगा। लोकसभा चुनाव से पहले कर्मचारियों को मिलेगा चार फीसदी महंगाई भत्ता। आज सूचना जो है इसकी जारी कर दी गई है, अप्रैल माह से मिलना ये शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।